Hello guys, this is anurag jha and welcome to the Knowledge Provider. आज हम लोग बात करेंगे यहाँ पे geography के दूसरे चैप्टर के बारे में, जिसका नाम है विश्व जनसंख्या वितरण घनत्व और वृद्धि। यहाँ पे देखेंगे इससे जितने भी इंपॉर्टेंट objective क्वेश्चंस बनते हैं उसको हम लोग एक एक करके डील करेंगे। साथ में जो है आप लोग ध्यान दो, मैं जब भी एक क्वेश्चन करवाता हूँ तो उसके साथ कई सारे रेफरेंस क्वेश्चंस भी मैं करवाता हूँ, यानी कि एक क्वेश्चन के साथ आपको कई तीन चार क्वेश्चंस भी और क्लियर हो जाती हैं। तो आप लोग इसको ध्यान से देखिए, ठीक है। कहने के लिए ये दस बारह क्वेश्चन हैं, लेकिन आपको यहाँ जो है तीस से चालीस क्वेश्चन लगभग क्लियर होगा। तो चलो यहाँ पे देखते हैं हम पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस देश की जनसंख्या बढ़ने के बदले जो है घटती जा रही है। यहाँ पे पूछ रहा है कि कौन सा देश है जिसका जनसंख्या बढ़ने के बजाय घटते जा रहा है, यानी कि निगेटिव ग्रोथ दिखा रहा है। तो यहाँ पे जो हमारा पहला जो सही आंसर हो जाएगा वो लाटविया हो जाएगा, ठीक है। लाटविया एक ऐसा देश है जहाँ पे जनसंख्या बढ़ने के बजाय घटती जा रही है। अच्छा, ये जो लाटविया है इसकी राजधानी रीगा है, ठीक है, ये भी याद रखना आपको। राजधानी, कुछ राजधानी भी आपको याद रखनी है। बाय द वे, डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन है, ओमान की मस्कट और एक लाइबेरिया है जिसकी राजधानी जो है आपका मनोरिबिया है, ठीक है, मनोरिबिया। तो ये आपको याद रखनी है। सो आंसर है सी। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है यहाँ पे, निम्नलिखित में से किस देश की जनसंख्या सबसे अधिक है। निम्नलिखित में से किस देश की जनसंख्या सबसे अधिक है। तो देखो यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन के अनुसार यहाँ पे ए आंसर सही हो जाएगा, यूएसए, यानी कि संयुक्त राष्ट्र अमेरिका जो है यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। लेकिन अगर वैसे देखो तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या दुनिया में चीन की है, ठीक है, चीन की है लगभग वन पॉइंट फोर टू बिलियन जो है अरब यहाँ पे जनसंख्या है। उसके बाद भारत की आ जाती है, ठीक है, भारत जिसको हम लोग ऑफिशियली तो अभी तक हम लोग एक सौ इक्कीस करोड़ जानते हैं, ठीक है। और जो उसके बाद जो हमारा तीसरा देश आता है वो आता है यूएसए, ठीक है। तो यूएसए जो हमारा यहाँ पे तीसरा देश है जिसका, जिसकी जो आबादी है वो बत्तीस करोड़ के आसपास है, ठीक है, बत्तीस करोड़ है। उसके बाद इंडोनेशिया वगैरह आता है। तो इस तरीके से आपको सीक्वेंस याद रखनी है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा जो है चीन की है, फिर भारत, उसके बाद जो है संयुक्त राष्ट्र अमेरिका का, ठीक है। तो यहाँ पे चीन और भारत दोनों नहीं है, तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा, ए, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका। उसके बाद तीसरा है, निम्नलिखित में से किस एक महाद्वीप की जनसंख्या वृद्धि सर्वाधिक है। तो देखो जो जनसंख्या वृद्धि दर है, जन सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला पूछेगा तो एशिया, लेकिन जनसंख्या वृद्धि वाला पूछेगा तो अफ्रीका। तो यहाँ पे कंफ्यूज नहीं करना है हम लोगों को, सबसे ज़्यादा जनसंख्या वृद्धि अफ्रीका में हो रहा है, क्लियर। चलो उसके बाद जो हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कि जन जननांकीय संक्रमण का सिद्धांत किसने दिया, किसने दिया। देखो जन जननांकीय सिद्धांत जो है ये बेसिकली होता क्या है इसको समझो। ये जो है आपका प्रजनन और मातृ दर पर आधारित देखा जाता है कि कितने लोग जन्म ले रहे हैं और फिर उस हिसाब से कितने लोग मर रहे हैं। तो ये एक सिद्धांत था जिनको इस सिद्धांत को जो है दो लोग मिलकर प्रतिपादित किए थे वो कौन लोग थे? तो एक थे डब्ल्यू एम थोम्पन, ठीक है, ये याद रखना आपको, डब्ल्यू एन थोम्पन, ठीक है। और दू, दूसरा थे Frank W F W Frank William एक नोएंस्टीन थे, ठीक है, नोएंस्टीन। तो ये आपको याद रखनी है, दोनों नाम है आपको याद रखना है, नोएंस्टीन। अब जो है यहाँ पे हमारा जो है थोम्पन तो है नहीं ऑप्शन में, तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। सो आंसर है सी। उसके बाद जो है पांचवा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन संगठन जो है संघन सघनन, ठीक है, यानी कि सघन जनसंख्या वाला क्षेत्र, यानी कि अधिक जनसंख्या, सघन मतलब क्या है, अधिक, किसी भी क्षेत्र में बहुत ज़्यादा जनसंख्या वाला क्षेत्र जो है वो पूछ रहा है। तो सघन मतलब कहीं पर भी कोई भी चीज़ बहुत अधिक हो तो उसको हम लोग सघन बोलते हैं। तो यहाँ पे पूछ रहा है कि सघन जनसंख्या वाला क्षेत्र क्या होगा। तो देखो जो साउथ पूर्वी एशिया है, ठीक है, साउथ ईस्ट एशिया, इसको जो है दक्षिण पूर्वी एशिया का क्षेत्र हम लोग बोलते हैं। दक्षिण पूर्वी एशिया का क्षेत्र में कौन सा देश आता है? तो देखो भारतीय उपमहाद्वीप इसी जोन में आता है, ठीक है, दक्षिण पूर्वी एशिया में। इसी भारतीय उपमहाद्वीप में कुल जो है देश को कई सारे देश हैं, जैसे ले लो नेपाल, भारत, उसके बाद भूटान, बांग्लादेश, ये सब क्या है, भारतीय उपमहाद्वीप के देश हैं। और ये सब जो है दक्षिण पूर्वी एशिया में आता है। तो ये जो क्षेत्र है दक्षिण पूर्वी एशिया का, यहाँ पे बहुत अधिक जनसंख्या है, ठीक है। तो सघन मतलब बहुत अधिक, ये आपको याद रखनी है। तो यहाँ, यहाँ पे जो सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा पाँच का, डी। सो आंसर है डी। उसके बाद चलिए हम लोग छः नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं कि निम्न में से कौन एक जनसंख्या परिवर्तन का कारक नहीं है। निम्न में से कौन एक जनसंख्या परिवर्तन का कारक नहीं है। तो हमारा ऑप्शन देख लो यहाँ पे, प्रवास, आवास, जन्म और मृत्यु। तो यहाँ पे देख लो जो प्रवास है, कहीं पे भी कोई भी जनसंख्या आने या जाने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। और जो जन्म है उससे भी जनसंख्या पे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। देखो बेसिकली पूछ क्या रहा है कि जनसंख्या परिवर्तन का कारण क्या है, और ये यहाँ पे पूछा है कि नहीं, यानी कि ऐसा कौन सा कारण है जो जनसंख्या परिवर्तन जिससे नहीं हो सकता है। तो देखो कोई भी व्यक्ति अगर यहाँ पे एक मान लो, यहाँ पे एक देश है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखो ये एक देश है, ठीक है, और यहाँ से कुछ लोग चले गए तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जनसंख्या परिवर्तन हो जाएगा, तो हमारा ये ऑप्शन नहीं होगा, ठीक है। जन्म लेने पर भी जो जनसंख्या बढ़ जाएगा, ठीक है, यानी कि जनसंख्या में फिर से परिवर्तन हो जाएगा, जन्म बहुत सारे लोग ले ले तो, तो जन्म से भी जनसंख्या परिवर्तन पर असर पड़ता है। मृत्यु हो जाए तो घट जाएगा, तो फिर से परिवर्तन हो गया, ठीक है, बढ़े या घटे परिवर्तन तो हो रहा है, ठीक है। लेकिन आवास, अगर यहाँ पे दस लोग हैं इस देश में, अगर मान लो कि दस लोग हैं और यहाँ पे अपना अपना घर बना के रहने लग जाए, ठीक है, अपना अपना घर बना के रहने लग जाए, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सो आंसर है बी, छः का आंसर बी हो जाएगा। उसके बाद सात नंबर, थोड़ा सा ध्यान दोगे यहाँ पे, यहीं पे आपको याद हो जाएगी चीज़ें। उसके बाद सात नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक विरल जनसंख्या वाला क्षेत्र नहीं है, ठीक है। पूछ रहा है कि विरल जनसंख्या वाला क्षेत्र नहीं है। विरल मतलब क्या? कम। सघन मतलब ज़्यादा, विरल मतलब कम। तो यहाँ पे जो है सब पूछ रहा है कि नहीं है, तो कम जनसंख्या वाला क्षेत्र नहीं है, तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला क्षेत्र क्या हो जाएगा? दक्षिण पूर्वी एशिया, यानी कि आंसर हमारा क्या हो जाएगा? सी, यानी कि जो दक्षिण पूर्वी एशिया है वो विरल जनसंख्या वाला क्षेत्र नहीं है। दक्षिण पूर्वी एशिया कैसा क्षेत्र है? तो सघन जनसंख्या वाला क्षेत्र है, ये आपको याद रखनी है। सो आंसर है सी। उसके बाद आठ नंबर क्वेश्चन है, प्रतिकर्ष और अपकर्ष कारक उत्तरदायी है। प्रतिकर्ष और अपकर्ष किस चीज़ के लिए उत्तरदायी होता है यहाँ पे देख लो। तो ये जो है देखो, प्रतिकर्ष मतलब क्या होता है कि कोई भी देखो, एक जैसे यहाँ पे एक नगर है और ये एक गांव है, ठीक है। अगर यहाँ से लोग काम करने के लिए नगर में जा रहे हैं, ठीक है, नगर में लोग काम करने के लिए, गांव से लोग काम करने के लिए अगर नगर जा रहे हैं तो ये क्या हो जाएगा? प्रतिकर्ष, ठीक है, ये क्या हो जाएगा? प्रतिकर्ष। लेकिन अगर गांव से लोग शौक, ठीक है, मस्ती करने के लिए या घूमने के लिए जो है यहाँ पे नगर को जा रहे हैं, तो इसको क्या बोलेंगे? अपकर्ष, ठीक है, इसको क्या बोलेंगे? अपकर्ष। तो यहाँ पे पूछ रहा है कि प्रतिकर्ष और अपकर्ष के लिए कौन उत्तरदायी है, तो सो यहाँ पे जो है हमारा सही आंसर हो जाएगा प्रवास, ठीक है, सही आंसर ए हो जाएगा प्रवास के लिए। उसके बाद नौ नंबर क्वेश्चन है कि सऊदी अरब में किस दिशा के क्षेत्र में सबसे घनी आबादी प्राचीन काल से ही है, ठीक है। सऊदी अरब के किस दिशा के क्षेत्र में जो है सबसे अधिक, तो सऊदी अरब का जो जोन है, ठीक है, बेसिकली वहाँ पे जो पश्चिम एरिया है, सऊदी अरब का जो पश्चिमी जोन है वहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा, उस देश का जो है सबसे ज़्यादा आबादी निवास करता है, तो सो आंसर है बी। उसके बाद दस नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे कि निम्नलिखित में से किस वर्ष के आसपास विकसित और विकासशील देशों की जनसंख्या, जो नगरीय जनसंख्या, ठीक है, जनसंख्या नहीं, नगरीय जनसंख्या लगभग बराबर थी, तो यहाँ आंसर हो जाएगा हमारा बी, यानी कि 1970 के आसपास में जो है आ, जो विकासशील देश थे और जो विकासशील नहीं थे, यानी कि जो विकसित देश थे, वो देश भी जो है दोनों की जो नगरीय जनसंख्या थी लगभग बराबर थी। क्लियर हो रही बात? सो आंसर है बी। ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे कि निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य, निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य जो है सही नहीं है। देखो यहाँ पे देखो, 500 वर्षों में मानव का जो है जनसंख्या 10 गुना बढ़ा है, ऐसा नहीं है। साढ़े तीन सौ वर्षों में याद रखिएगा 12 गुना बढ़ा है, ठीक है। साढ़े तीन सौ वर्षों में जो है, पिछले साढ़े तीन सौ वर्षों में जनसंख्या कितनी गुना बढ़ गया है, तो 12 गुना बढ़ गया है। उसके बाद 8 करोड़ लोग प्रतिवर्ष जुड़ जाते हैं, ऐसा नहीं है, ठीक है। एक सर्वे में बताया गया है कि लगभग जो है जैसे 1999 में 6 अरब लगभग पार किया था, फिर 11 में जो है 7 अरब पार कर गया, तो ऐसा नहीं है, लगभग इससे बहुत ज़्यादा जो 10-11 करोड़ के आसपास लोग जो है हर साल जुड़ जाते हैं, है ना। उसके बाद जो है यहाँ पे आ, सी है कि 5 अरब और 6 अरब तक बढ़ने में जनसंख्या को लगभग सौ, सौ वर्ष लगे, ऐसा नहीं है, ठीक है।
जो है पाँच अरब जो जनसंख्या है हमारा, देखो पाँच अरब जो विश्व कंप्लीट किया था ये उन्नीस सौ सतासी में कंप्लीट किया था, ठीक है, पाँच अरब जो है उन्नीस सौ सतासी में, लेकिन छठा अरब जो है ये उन्नीस सौ निन्यानवे में, तो यहाँ जो है उन्नीस सौ निन्यानवे में कंप्लीट कर लेता है, तो इसका मतलब यह है कि सौ वर्ष नहीं लग रहा है, ठीक है। तो ये भी आंसर हमारा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। उसके बाद डी नंबर देखो क्या है कि जननांकीय संक्रमण प्रथम अवस्था में जनसंख्या वृद्धि उच्च होती है। देखो सबसे पहले जनसंख्या बढ़ेगी तब जननांकीय संक्रमण होगा, क्योंकि जो मौत का रेशियो और जो जन्म लेने का रेशियो दोनों को हम लोग मिलाएंगे तब मिलेगा, क्या बनेगा, जन जननांकीय संक्रमण। तो सबसे पहले जन्म होगा तभी तो मौत होगा, ठीक है। तो हमारा यहाँ पे जो है सही आंसर क्या हो जाएगा, डी, यानी कि डी, आंसर डी हो जाएगा। सो सही आंसर है डी। बारह नंबर क्वेश्चन है कि जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारकों में जो सबसे महत्वपूर्ण कारक कौन सा है। देखो जनसंख्या वितरण पूछ रहा है, यानी कि देखो वितरण का मतलब क्या कि कहाँ पे जो है हाई डेंसिटी सघन जनसंख्या होगा, कहाँ पे विरल जनसंख्या होगा, ठीक है, यानी कि कहाँ पे कम जनसंख्या होगा, कहाँ पे ज़्यादा जनसंख्या होगा, ये पूछ रहा है। वितरण का मतलब यही होता है, ठीक है, बेसिकली। तो वितरण को जो प्रभावित करता है, देखो मिट्टी, जलवायु और प्राकृतिक, ये जो तीनों चीज़ें होंगी तभी कहीं पर भी जनसंख्या हो सकता है। लेकिन स्थलाकृति, जैसे कि स्थलाकृति का मतलब क्या, कहीं पे मान लो कि पठार है, ठीक है, ये पठार है, यहाँ पे समतल हो गया और यहाँ पे पहाड़ है, तो पहाड़ पे जो है जनसंख्या रहना थोड़ा सा क्या है, मुश्किल है, लेकिन पठार पे जो है जनसंख्या उससे बेहतर रह सकता है, लेकिन समतल एरिया में जो है बहुत बेहतरी जो है जनसंख्या निवास कर सकती है। यानी कि जो है स्थलाकृति डिपेंड करती है कि जनसंख्या कैसा होगा, यानी कि हमारा जो सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे ए, सो आंसर क्या हो जाएगा स्थलाकृति, सो सही आंसर है ए। तेरह नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे कि निम्नलिखित जो किस वर्ष, सॉरी यहाँ पे तेरह नंबर क्वेश्चन है कि किस वर्ष मानव का आ, विश्व में जो है मानव की जनसंख्या छः अरब पार हुई थी। तो मैंने अभी बताया कि उन्नीस सौ निन्यानवे में जो है छः अरब पार कर गई थी, ठीक है, उन्नीस सौ निन्यानवे में, सो आंसर है डी। अच्छा सात अरब कब का पार किया था, तो 2011 में, ये याद रखना है, 2011 में सात अरब पार कर गई थी दुनिया की आबादी, ठीक है। और एक सर्वे में बताया जा रहा है कि लगभग 2030 तक जो है ये आठ अरब पार कर जाएगी, ठीक है, आठ अरब। तो ये आपको याद रखनी है कि 2011 में सात अरब पार किया था, ठीक है। तो हमारा जो सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे तेरह का डी हो जाएगा, उन्नीस सौ निन्यानवे, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट और सब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी मैं छोड़े जा रहा हूँ। यहाँ पे देख लो, जनसंख्या वितरण एवं घनत्व को प्रभावित करने वाले कारकों का उल्लेख कीजिए, ठीक है। आप लोग लिखने का कोशिश करिए बुक से, है ना।
और यहाँ पर उसके बाद जो है आ, मैं पहले सब objective क्वेश्चन जो है क्लियर करवाने के बाद आपको जो है सब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी मैं क्लियर करवा दूंगा, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे कि जनसंख्या परिवर्तन के तीन घटक कौन-कौन से हैं, तो ये भी आपको जो है अटेम्प्ट करना है। तीसरा क्वेश्चन है प्रवास से संबंधित किन्हीं तीन प्रतिकर्षों के कारकों का उल्लेख कीजिए, ठीक है। तो ये आपका जो है आ, कुल तीन क्वेश्चन है जिसको आपको सॉल्व करने हैं, ठीक है। बाय the way ये मेरा जो है Instagram id है, आप इस पर जो है फॉलो कर सकते हो, कोई भी अगर क्वेश्चन हो तो वहाँ पे आप पूछ सकते हो। साथ ही साथ अगर आपको PDF चाहिए तो PDF के लिए जो है आप ये जो है हमारा Telegram group है, यहाँ पे आप सिंपली जाओ टेलीग्राम पे Knowledge Provider करके सर्च करोगे, Knowledge Provider करके, तो आपको वहाँ पे जो है आप, हम चैनल का जो आइकन दिख जाएगा और वहाँ पे जो है आपको ज्वाइन हो जाना है सिंपली क्लिक करके, और वहाँ पे आपको सारी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन PDF मिलती रहेगी। You can practice. Thank you for watching, thank you.